अल्वेज विंडी यह अधिया इंडियान दूरी दो सो चालिस क्लोमेटर है और वहीं जैपूर से आगरा लगबग 230 किलोमेटर है आप रोड से भी जा सकते हैं तो चलिए दोस्तों आगरा दोस्तों हमें आगरा में जाएंगे आगे ताज महल विजिट के लिए सुबह के साड़े आठ बज़े है और मौसम काफी गर्म हो चुका है गर्मी बहुत है यहां पे आगरा में कलका टेंपरेचर 47 के आसपास देखा था और आज भी दग रहा है काफी अद्टक गर्मी जाएगी तो चलिए आपको देखाता हूं ताज महल और फिर निकलेंगे दिल्ली के लिए तो मुझे एंट्री गेट पर रोका गया क्योंकि उनको लगा कि मैं एक विदेसी नागरी कूं लेनी होती है और वहीं भारतियों के लिए 250 की टिकेट है और मेरे पास 250 की थी है लेकिन उनको लगा कि मैं विदेसी हूं इसलिए मुझे यहाँ पर पास्पोर्ट और आतार कार्ट दिखाने के बाद ही मुझे अंदर जाने लिया तो दोस्तों हम कड़े हैं उस समय के मीना बाजार में ताजमेल के अंदर जाने से पहले हमें यही से होके जाना पड़ेगा इसको फॉर्गेट गार्डन या फॉर्ट कोर्ट एरिया भी कहते हैं और यहाँ पर चार गेट हैं जो इस गार्डन में आके मिलते हैं और फिर आप रोयल गेट से और साही दर्वाजे से जो आप सामने देख रहे हैं यही से अंदर ओके ताजमेल को देख सकते हैं ये गेट रेड स्टॉन से बना हुआ है जो फतेपुर से क्री से लाए गया है वहीं जो आप ताजमेल लेखेंगे वो मकराना के मार्बल से बना हुआ है कर दोस्तों जहां खड़े हैं यहाँ से अՑर आजमेल देख सकरें तो आपको लएगा जैसे जैसे हम दीरे-दीर अंदर जाएंगी गेट की तरह तो ताजमेल दीरे दूर होता नजर आएगा इसको आँखों का दोखा भी और ने एक न लेकाश पस्तियुरं और जैसे जैसे हम सामने जाएंगे यह थोड़ा थोड़ा दूर होता जाएगा हमसे और इसका साइज और बड़ा होता जाएगा ताजमेल की दूर ही यहां से लगबख 300 मीटर है तो फ्रेंड्स अब गड़े हैं ताजमेल के सामने देखिए मेरे भीचे आप देख सकते हैं ताजमेल खूब शुरूर ताजमेल तो बताएगे कुछ ताजमेल के बारे में दुनिया का सात्मा जुबार दूर से लगए होगी है पैंटिंग नहीं है पीछे वही इसलिए कि दूनिया के सात्मेल से वना हुआ अलग है और यहां पे चार पिलर है एक दो तीचार और एक गम सीधे नहीं है तो एक को दूबढ़ना हो तो बहुत की साइड में दूसरा रिजर कार्ज मेल के मतब्स होता है क्राउन पैलेस मुम्ताज क्राउन पैंटि ती उसी के डिजाइन में यह ताजमेल को दिया गाए और ताजमेल के आई आप उस साइड में देख लो मस्दित हर सुकुर्वाद को यहा आप देख रहे हैं उस जमाने के फाउंटन है उस जमाने में किस तरह चलते थे एक बड़ी पानी के टंकी लेते थे उसमें पानी प्रेसर से डालते थे और खुछ पल के लिए चलते आप तो इलेक्टर नी चीज से चलने लगा है सामने प्लेट फार में है लेडी डायना चेर जितनी फोटोग्राफिय भूती है और इसी पॉंड से होगे इसी पूंड से पूरा ताजमेल नहीं है तो वहीं तक ही है आप देख इसके पीछे तो दोस्तों राजू जी ने अपने को बताया ताजमेल की खानी उनका थियास अब चलते हैं ताजमेल के अंदर देखते हैं अंदर ताजमेल को खूबसूरती उसकी और देखेंगे यमुनो नदी ले जाता हूं आपको ताजमेल के लिए जरा हम अब झाले हैं यह ताजमेल का सबसे बेस्ट फोटो पॉइंट यही से ताजमेल का सबसे अच्छा आए जिपोताम जितने भी बड़े बड़े स्टार बडha jab contacts मेल देखने आते हैं तो इसी जगे से अपने फोटो क्लिक करवाता है बारतियों के लिए ताजमेल लेखने के लिए दो तरह के टिकेट हैं एक 50 रुपे का और एक 250 रुपे का 50 रुपे के टिकेट के साथ आप यहीं तक आ सकते हैं मकबरों तक आप नहीं जा सकते हैं जो की उपर है और हमारे पास 250 रुपे का टिकेट था इसलिए हम उपर जा सकते हैं साहजा और मुम्ताज का मकबरा देखने के लिए तो चलिए फ्रेंड्स आपको लेचलता हूँ मकबरे दिखाने के लिए तो दोस्तों मैं उपर आ गए हैं जहां पर साहजा और मुम्ताज का मकबरा आएं जहां पर साहजा और मुम्ताज का मकबरा आएं तो आपने देखे साहजा और मुम्ताज महिल का मकबरा तो फ्रेंड्स चलिए बाहर आपको दिखाते हैं ताज महिल का बाहर से व्यू और दिखाता हूँ आपको यमुना नदी तो आप देख रहे हैं यमुना नदी और जो सामने आप जगे देख रहे हैं यहीं पर कहते हैं कि साहजा काला ताज महिल एक और बनवाना चाह रहा था उसके बाद में उसके बेटे औरंग जेम ने उसको नजर बंद कर दिया क्योंकि वो नहीं चाहता था कि पूरा साही खजाना एक नए काले ताज महिल बनाने में खर्च हो जाए इसलिए उसने अपने पिता शाहजा को नजर बंद कर दिया लाल के ले के अंदर और वहीं पे उसकी मृतियों हो गई कहते हैं कि दोस्तों रात में ये ताज महिल और भी कुपसूरत लगता है खास करके जब चांदनी रात होती है तो यहाँ पे पूनम की रात को एंट्री कर सकते हैं उसका टिकेट 1000 रुपे है और रात में ये बिलकुल सफिज चमकता है और अंदर लगे हुए नगीने और ज तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही कॉमेंट्स करके जरूर बताएं कैसा लगा आपको ताज महिल ताज महिल की खूपसूरती आज के लिए इतना ही मिलते हैं अंगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद